polytechnic college में हमें कितने नंबर पे सरकारी कॉलेज मिलेगा, कितने गवर्नमेंट कॉलेज है, कितने वुमेन्स के लिए हैं, कितनी सीट है, कितना कट ऑफ जाता है, सेफ स्कोर क्या है, क्वालिफाइंग मार्क्स कितने होंगे, कंप्लीट नॉलेज आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो को बहुत ही अच्छे समझें क्योंकि ये पावरफुल वीडियो आपके लिए है। कितना मार्क्स लाना पड़ेगा कि आपको government polytechnic college मिल जाए, तो इसको समझने के लिए आपको दो तीन चीजें समझनी होंगी। कितनी सीट्स हैं, क्या-क्या चीजें हैं, टोटल कॉलेजेस कितने हैं, गवर्नमेंट कॉलेज, एडेड कॉलेज और एक और होता है जिसको आप लोग बोलते हैं प्राइवेट कॉलेज, तो उसकी बात हम लोग नहीं करेंगे, गवर्नमेंट कॉलेज और एडेड कॉलेज की बात करेंगे। तो गवर्नमेंट कॉलेज आपको पता है कि सर गवर्नमेंट कॉलेज जो है 150 गवर्नमेंट कॉलेज है, ठीक है। 150 गवर्नमेंट कॉलेज में दो तरीके के कॉलेज आते हैं, इसमें 131 कॉलेज ऐसे हैं जो बॉयज और प्लस गर्ल्स के लिए है, मतलब लड़के और लड़कियां एडमिशन ले सकते हैं, और 19 कॉलेज ऐसे हैं जो केवल और केवल गर्ल के लिए है, ठीक है। अब बात करते हैं सर एडेड कॉलेज कितनी है, तो एडेड कॉलेज जो है टोटल 19 है, है ना, टोटल 19 है, जिसमें से 17 और 2 का रेशियो है, यानी कि 17 कॉलेज में बॉयज भी एडमिशन ले सकते हैं और गर्ल्स भी, और 2 कॉलेज में केवल और केवल गर्ल के लिए है, ठीक है। ये यूपी polytechnic का है। टोटल 150 कॉलेजेस में किस किस तरीके से हमारा सिलेक्शन होने जा रहा है आपको उसे समझेंगे, क्योंकि आपको पता है कॉलेजेस तो ठीक है सर, हमको आइडिया मिल गया, सीट कितनी है, कैसे हम इसको कैलकुलेट करेंगे। तो ग्रुप ए की हम बात करें तो टोटल सीट की हम बात करते हैं ऑल ओवर इन यूपी में, है ना, टोटल, तो टोटल लगभग लगभग देखो 1,46,000 के करीब है, 1,46,000 के करीब है। और उसमें से क्योंकि अलग-अलग ब्रांचेस होते हैं, कोई केमिकल से कर रहा है, कोई एग्रीकल्चर से कर रहा है, कोई सिविल, कोई मैकेनिकल, कोई एयरक्राफ्ट, है ना, तो कोई लेटरल एंट्रीज है। टोटल बात हम किए हैं तो 1,46,000 करीब है। और उसमें से गवर्नमेंट कॉलेज की हम बात करें कि सर गवर्नमेंट कॉलेज की सीट कितनी है, तो ये आपका है 45,000 के अप्रॉक्स। सरकारी कॉलेज की सीटों की संख्या 45,000 है। इसका विथ प्रूफ पीडीएफ आपको टेलीग्राम के हमारे ग्रुप में मिल जाएगा, उसके लिए परेशान न करेंगे। ओरिजिनल ऑफिशियल पीडीएफ है, बट बोर्ड ने थोड़ा सा मिस्टेक क्या किया, उसको कैलकुलेट नहीं किया था एक एक। हमने पूरे 3 दिन लगा के ये 150 कॉलेज, ये सभी कॉलेज के एक एक ट्रेड को कि सिविल कितना है सबको जोड़ के ये पूरा डाटा आपको ऑफिशियल पीडीएफ पे ही अपलोड करा दिया है, आप देख लेंगे, या फिर आप यूट्यूब पे भी सर्च कर लेंगे UP polytechnic total government college seat by RACEVA ACADEMY, ये जो चैनल का नाम है ये आप सर्च कर लेंगे, आपको मिल जाएगा, ठीक है, या फिर वीडियो आपको जल्दी ग्रुप में भी मिल जाएगा। तो ये रहा सरकारी कॉलेज की सीटों की संख्या। अब बात करते हैं कि सर ये सब तो ठीक है, कितने नंबर पे मिलेंगे, क्वालिफाइंग मार्क्स कितना होगा, क्योंकि क्वालिफाइंग एक अलग होता है, कॉलेज मिलना अलग होता है। क्वालिफाइंग होगा तो इसका मतलब यह है कि आप काउंसलिंग में जा सकते हैं, आप काउंसलिंग में हिस्सा ले सकते हैं, पार्टिसिपेट कर सकते हैं। काउंसलिंग में आपको पता चलता है कि आपको कॉलेज मिला या नहीं मिला, मिला तो कौन सा कॉलेज मिला और कॉलेज मिला तो उस कॉलेज में कौन सा ब्रांच मिला। ये सब प्रक्रिया क्वालिफाइंग के बाद होती है। तो क्वालिफाइंग मार्क्स कह लीजिए, ये तो इसकी पूछो ही ना, लेकिन फिर भी हम बता दे रहे हैं आपको 25 नंबर होता है। 25 नंबर एस सी एस टी के लिए एक नंबर, एक नंबर अगर आपका आया है एस सी एस टी में है तो आपका काउंसलिंग में आप जा सकते हैं, ठीक है। ऑनलाइन काउंसलिंग जनरल और ओबीसी के लिए 25 नंबर होते हैं। अब टोटल मार्क्स चूंकि आपका 400 होता है, 400 में सर ये तो क्वालिफाइंग, ये सरकारी कॉलेज नहीं है। सरकारी कॉलेज का जो कट ऑफ रिलीज होता है या लगभग अप्रॉक्स जो होगा, टॉप 10 कॉलेज में जाना होगा तो आपको ज्यादा बढ़िया रैंक लाना होगा। टॉप 50 में आना चाहते हैं तो थोड़ा कम में भी हो जाएगा, और चाहते चलो ठीक है कोई नहीं, कोई भी गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाए तो उसके लिए अलग प्रोसेस है। अब इसे समझो कि आप जब टॉप 10 में जाएंगे तो आपको 300 से अधिक नंबर चाहिए। टोटल नंबर कितने होते हैं? 400, है ना। टोटल मार्क्स आपका 400 का होता है, 100 क्वेश्चन आते हैं चार चार नंबर के, 400 नंबर के। अब टॉप 10 में आप सर समझ गए कि 300 के ऊपर लाना है हमें। टॉप 50 की बात करें तो 200 के ऊपर अगर अभी आप है ना टॉप 50 में मिल जाएगा, ठीक है। आप चाहते हैं कि सर सरकारी कॉलेज ही हमें मिल जाए, थोड़ा दूर भी मिलेगा, कोई भी कॉलेज रहेगा चलेगा, तो आपको 150 नंबर, ये पिछले 3 साल के हिसाब से मैं बता रहा हूं, इतने पे ही आपका हो जाएगा। और हालांकि मैं ये बिल्कुल फिक्स नहीं करना चाहूंगा कि 150 से कम वालों को नहीं होगा, 100 नंबर वालों का भी हुआ था 2021 में, आपने देखा हमारे यहां से 12 से 13 हजार बच्चे इस 45 हजार में सरकारी कॉलेज में एडमिशन लाए और एक एक बच्चे का हमने बहुत ज्यादा उनका फोटो, उनके कॉलेज का अभी भी बीच बीच में चलता रहता है। स्टूडेंट खुद ही क्लास में हमारे आके सर बताते हैं आपका चेला कानपुर से बोल रहे हैं सर आओ कैसे हैं, अच्छा लगता है। एक एक कॉलेज में 10-10 15-15 बच्चे पढ़ते हैं। हमारा यूपी का टॉप कॉलेजेस जितने हैं सब पे कब्जा है RACEVA ACADEMY के स्टूडेंट का। आप भी जाओगे लेकिन आप सही डायरेक्शन से तैयारी करो, इसके लिए आप पूरा शुरू से पढ़ना चालू कर दो, समय कम है। polytechnic का देखो यहाँ के जितने टीचर्स हैं सब polytechnic किए हुए हैं, इतने 3 साल से सिलेक्शंस दिए हैं कि हर कॉलेज में आपको स्टूडेंट मिलेंगे। पूरा विश्वास रखो, इतनी बेहतरीन तैयारी जो कराई जा रही है ना, एकदम जैसे इंजीनियरिंग में कोटा फेमस है वैसे polytechnic में RACEVA ACADEMY फेमस है। आपको सिलेक्शन दिलाने की गारंटी है यहाँ पे, लेकिन बस आपको साथ ही साथ पढ़ना होगा। जैसे सुबह 7 से 8 हम पढ़ाते हैं, दिन में 11 बजे से क्लासेस चलती हैं, शाम को 7 से 8 चलती हैं, प्लस उसके अलावा test, previous year model paper, practice set, original paper लगा हुआ है, सब कुछ आपको ऐप में मिल जाएगा। इसके लिए अगर आपको लगता है कि नहीं सर हमें तैयारी करना चाहते हैं आपके कोचिंग से, पूरी तैयारी आपकी हो जाएगी मात्र और मात्र 299 रुपए में। इसके लिए आप RACEVA ACADEMY का मोबाइल ऐप डाउनलोड कर लेंगे स्पेलिंग सर्च करके, या फिर हमें कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं, सर हमें polytechnic की तैयारी करनी है। कंप्लीट वीडियो में आपको अब समझ में आ चुका होगा कि सर कितने कॉलेज है, कितनी सीट है, कट ऑफ क्या जाएगा, क्वालिफाइंग Marks कितने जाएंगे, कंप्लीट। आई होप इस वीडियो से आपको बहुत ज्यादा हेल्प मिला होगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक जरूर करेंगे। चैनल पे जितने स्टूडेंट नए हैं सब्सक्राइब करके टेलीग्राम में जुड़ लेंगे, इसी नाम से टेलीग्राम में डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। और पूरी तैयारी कीजिए बिल-, बिल्कुल बिना देरी के, कॉन्फिडेंट रहिए, बेस्ट कीजिए। इसी के साथ हम वीडियो को एंड करते हैं, फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ। कमेंट करके जरूर बताएंगे वीडियो कैसा लगा। ऑल द वेरी बेस्ट है।